इस तरीके का assault एक फ्लाइट के कैप्टन के ऊपर, इस तरीके के रिपीटेड इंसिडेंट्स हम देखते हुए आ रहे हैं। लेकिन अगर यार ये स्टेटमेंट दिया भी गया एक पायलट के द्वारा या किसी क्रू मेंबर के द्वारा, that still does not warrant a physical assault. क्या इसमें एयरलाइंस का पक्ष पूरी तरह से सही ठहराया जा सकता है?
जो पायलट्स होते हैं उनको एटीसी के डायरेक्शंस को फॉलो करना पड़ता है। अपनी मर्जी से एक पायलट जो है वो मन मर्जी से टेक ऑफ और लैंडिंग नहीं कर सकता।
आप लाइफ लॉन्ग nfl में आ गए। अब nfl होती है no fly list, जिसका सीधा सीधा मतलब ये है कि आप फ्लाई करने के लिए ही ब्लैकलिस्ट हो गए। अब आप कभी भी इंडिया में फ्लाई ही नहीं कर पाएंगे किसी भी एयरलाइंस। देखो, कई सारे लोग होते हैं जो क्लॉस्ट्रोफोबिक होते हैं, ठीक है, आपका एसी भी वर्किंग है, आपकी खिड़कियां भी खुली हुई हैं, पर बावजूद उसके यार एक कैबिन में दस घंटे के लिए बंद हो जाना, ये भी कोई मामूली बात नहीं है।
जो अनाउंसमेंट उन्होंने वहां पर आकर किया पैसेंजर्स के सामने, वो अपने कॉकपिट में बैठ के वहां से अनाउंसमेंट कर सकते थे, वहां से इंफॉर्मेशन दे सकते थे डिले की। वर्ल्ड की टॉप फाइव जो सबसे मुश्किल जो जॉब्स होती हैं उनको तुम लिस्ट करो, उसमें एक होगा पायलट और एक होगा एटीसी, एयर ट्रैफिक कंट्रोल।
हाँ, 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 हाँ।
सबसे थैंकलेस जॉब्स हैं ये।
जिस तरह का काम ये लोग कर रहे हैं वो इतना ज्यादा स्ट्रेसफुल काम है। All you need to do is acknowledge that and appreciate that if you can. In fact, this is one of the secrets of uh, airlines, aviation industry का जो होता है ओवरबुकिंग से रिलेटेड।
अरे what is this? हम कितनी देर से बैठे हैं? तो आप ये नहीं कर सकते। आप ऐसे क्या नहीं कर सकते? हम पागल।
Hasan, कौन है ये लोग, कहां से आते हैं? मतलब इस तरीके का assault एक फ्लाइट के कैप्टन के ऊपर। व्यूअर्स के लिए बता दूं, गो indigo की flight number six E two one seven five जो कि फोर्टीन्थ जनवरी को दिल्ली टू गोवा बाउंड थी, वहां का ये इंसिडेंट है जिसमें कि एक passenger ने डिले की वजह से, या कहूं कि दस घंटे के डिले की वजह से, फाइनली परेशान होकर एक कैप्टन के ऊपर हाथ उठा दिया। assault करने वाले का नाम sahil kataria बताया जा रहा है और यह भी बताया जा रहा है कि ये बाउंड थे गोवा जाने के लिए अपने हनीमून पर। जिन पर assault हुआ उनका नाम था कैप्टन अनूप कुमार और ये मुद्दा सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है पिछले दिनों। sahil kataria के ऊपर चार्जेस लगाए गए और उनको अरेस्ट किया गया इमीडिएटली फ्रॉम the flight, जिसके बाद उनको बेल भी मिल गई। लेकिन आज इस इशू को डिस्कस करना इसलिए ज़रूरी हो जाता है Hasan, क्योंकि इस तरीके के रिपीटेड इंसिडेंट्स हम देखते हुए आ रहे हैं। तो ये एस्टैब्लिश करना बहुत ज़रूरी है कि जब आप एक एयर ट्रैवल में होते हैं या फिर फॉर that matter किसी भी ट्रैवल में होते हैं, तो कुछ बेसिक मिनिमम एटिकेट्स और कुछ चीज़ें जिससे आपको अवगत होना चाहिए, अवेयर होना चाहिए, उन चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। साथ साथ ये भी बात करेंगे कि एयरलाइंस की क्या जिम्मेदारी होती है, क्या इसमें एयरलाइंस का पक्ष पूरी तरह से सही ठहराया जा सकता है?
क्या इसमें पैसेंजर्स का पक्ष भी पूरी तरह से सही ठहराया जा सकता है? तो Hasan, फॉगी वेदर से हुए इस अनयूजुअल डिले की वजह से एक इस तरीके की वारदात हुई। इस पर कैप्टन gaurav taneja ने भी एक वीडियो बनाया। अब कैप्टन gaurav taneja, जैसे आप में से कई लोग जानते ही हैं, flying beast नामक एक YouTube channel भी रन करते हैं और एक्स कैप्टन भी रहे हैं, स्पेसिफिकली indigo की फ्लाइट में ही। उन्होंने इस इंसिडेंट को बाकायदा डिकोड किया है और उन्होंने कुछ ऐसी टेक्निकल साइड भी बताई हैं जो कि एयरलाइंस की होती हैं, जिनको जानना हमें ज़रूरी है। तो उन्हीं के वीडियो से कुछ स्निपेट्स लेकर आज हम इस मुद्दे पर बात करेंगे और जानेंगे कि कैसे इस तरीके के इंसिडेंट्स को अवॉइड किया जा सकता है।
Pilots also love to fly the aircraft rather than sit on the ground with the aircraft. वो हमारे लिए भी बहुत बोरिंग चीज़ हो जाती है कि ग्राउंड पे बैठे हैं कुछ पता नहीं होता। अमूमन हम लोग ग्राउंड पे बैठते हैं, कॉकपिट के अंदर बैठते हैं और एटीसी से सिर्फ अपडेट मांगते रहते हैं और पैसेंजर्स को जैसे ही हमें अपडेट मिलता है हम पैसेंजर्स को अपडेट करते रहते हैं। हमें भी बहुत बार एटीसी क्लूलेस छोड़ देता है और एटीसी सिर्फ एक ही चीज़ बोलता है, operational reasons, delay due to operational reasons.
Gaurav ने यहाँ पे काफी एक इंपॉर्टेंट बात बताई है कि जो पायलट्स होते हैं उनको एटीसी के डायरेक्शंस को फॉलो करना पड़ता है।
हाँ, हाँ।
जिस टाइम पे भी एटीसी बताती है कि आप अब आप फ्लाइट लैंड कर सकते हैं तो वो लैंड करेंगे, जब आप टेक ऑफ कर सकते हैं तब वो टेक ऑफ करेंगे। अपनी मर्जी से एक पायलट जो है वो मन मर्जी से टेक ऑफ और लैंडिंग नहीं कर सकता।
बिल्कुल, इन्होंने यहाँ पर बताया है कि ज़्यादातर कैप्टन्स को जब एटीसी से कोई इंस्ट्रक्शन आता है तो वो सिर्फ ऑपरेशनल इश्यूज कहकर उनको एक रीज़न देते हैं। अब एक कैप्टन जो फ्लाइट का इंचार्ज है, सारे सिग्नल्स उसको मिल रहे हैं और वो जो बाकी पैसेंजर्स हैं और दूसरा क्रू मेंबर्स हैं उनको पर्कुलेट करता है। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में एक पायलट और क्या कर सकता है अगर उसको सिर्फ ऑपरेशनल इश्यूज की वजह से डिले बताया जा रहा है तो?
हाँ, इन्होंने अभिषेक ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट बताई है कि जो आरवीआर होता है, मतलब जो विजिबिलिटी होती है, उसका भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होता है।
हम्म। राइट।
मतलब जब फॉग की कंडीशंस होती है और उसमें when you are taking off तो 125 मीटर तक अगर उस प्लेन को दिख रहा है, उस पायलट को दिख रहा है, क्लियर है, तभी वो टेक ऑफ कर सकता है।
हाँ, हाँ,
अदरवाइज अगर वो विजिबिलिटी ही नहीं है, उसे सामने दिख ही नहीं रहा है, तो वो डिले ही करना फ्लाइट को बेहतर होता है for the safety of the passengers.
हाँ, हम्म,
हालांकि ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो उन्होंने बोला कि लैंडिंग जो है वो जीरो विजिबिलिटी पे हो सकती है।
हाँ,
मतलब आपको अगर कुछ भी नहीं दिख रहा है और एक्सट्रीम कंडीशन है, मान के चलिए बिल्कुल ही इमरजेंसी आ चुकी है, जो फ्यूल है एयरप्लेन का वो खत्म होने वाला है, तो आप जीरो विजिबिलिटी पर भी इतनी टेक्नोलॉजी आगे बढ़ चुकी है कि आप लैंड कर सकते हैं।
हाँ, हाँ,
लेकिन उसमें भी एक फैक्टर होता है रिस्क का, और रिस्क अगर अवॉइड किया जा सकता है किसी तरह तो वो बिल्कुल करना चाहिए। तो देखिए, ऐसी कंडीशन में जहां पर फॉग की वजह से या किसी एक एनवायरमेंटल कोई इमरजेंसी की वजह से स्टॉर्म आ रहा है, बहुत तेज आंधी, तूफान, हरिकेन कुछ ऐसा है, तो उसकी वजह से अगर आपकी flight delay हो रही है तो आपको ये है कि भी आप अपना एंगर कंट्रोल करिए, आप अपनी जो एंजाइटी है उसको थोड़ा सा आप कंट्रोल करें और थोड़ा संयम रखिए।
हम्म।
देखिए, अगर कोई भी डिले हो रहा है तो आप इस बात को मानिए वो आपकी अपनी सेफ्टी के लिए हो रहा है।
बिल्कुल।
अगर कंडीशंस नहीं हैं फेवरेबल और उसमें अगर पायलट सीधे प्लेन उड़ा दे तो पायलट की कितनी बड़ी जिम्मेदारी है कि 200 से 300 पैसेंजर्स होते हैं, उन पैसेंजर्स को सेफली टेक ऑफ करना है, सेफली लैंड करना है, कंफर्टेबल पूरी फ्लाइट रखनी है।
हाँ, और बिल्कुल यार, संयम खो देने से आपने पाया क्या, सवाल ये भी है भाई। इन महाशय ने संयम अपना खो दिया और जाके पायलट के ऊपर इन्होंने एक मुक्का जड़ दिया।
हम्म।
अल्टीमेटली क्या हुआ, देखिए आपके ऊपर सीआरपीसी की धाराएं लगी, आपके ऊपर आईपीसी की धाराएं लगी, अलावा उसके आप लाइफ लॉन्ग nfl में आ गए। अब nfl होती है नो फ्लायर्स लिस्ट, जिसका सीधा सीधा मतलब ये है कि आप फ्लाई करने के लिए ही ब्लैक लिस्ट हो गए। अब आप कभी भी इंडिया में फ्लाई ही नहीं कर पाएंगे किसी भी एयरलाइन से। तो इतना बड़ा रिस्क होने के साथ साथ आपने अपनी गुडविल भी लूज कर दी। भाई you are a man of certain stature in the society, आपने अपनी गुडविल भी लूज कर दी।
हम्म।
अल्टीमेटली इससे क्या फायदा हुआ? प्लस इससे बड़ा जो लॉस हुआ इनका वो ये हुआ कि एक स्पेशल मोमेंट जो इनकी लाइफ का था, मतलब अपने हनीमून पे जा रहे थे ये, है ना, न्यूली वेड ये कपल थे दोनों हस्बैंड वाइफ।
हम्म।
अल्टीमेटली कितना बड़ा एक स्कार फॉर लाइफ इनके इस एक्सपीरियंस में आ गया।
हम्म। हम्म।
तो क्या आपने पा लिया, है ना?
हम्म।
उनका जो भी रीजन था वो एक ऑपरेशनल रीजन था।
हम्म।
ये बात बिल्कुल जायज़ है Hasan, देखो ये डिस्कस करना ज़रूरी है कि 10 घंटे के डिले की हम बात कर रहे हैं, तो मतलब हम एक घंटे की डेढ़ घंटे के डिले की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर।
हम्म।
मतलब आप समझिए कि सुबह अगर आप 8 बजे बैठे हैं तो शाम के 6 बजे तक आपकी फ्लाइट वहीं की वहीं है, टेक ऑफ भी नहीं हुई है, और आप सुबह के 8 से लेके शाम के 6 बजे तक उसी फ्लाइट में बने हुए हैं। And when the doors are locked, उसी एक कैबिन में आप हैं। तो देखो कई सारे लोग होते हैं जो क्लॉस्ट्रोफोबिक होते हैं, तो हो सकता है कि उनको क्लॉस्ट्रोफोबिया हो रहा हो, है ना। ठीक है, आपका एसी भी वर्किंग है, आपकी खिड़कियां भी खुली हुई हैं, I am assuming के जो cabin crew था उन्होंने uh, हर तरह से ध्यान रखा होगा, खाने पीने से लेके दूसरे हाइजीनिक जो फिजियोलॉजिकल नीड्स होती हैं, हर चीज़ का ध्यान रखा जा रहा होगा। पर बावजूद उसके यार एक कैबिन में 10 घंटे के लिए बंद हो जाना ये भी कोई मामूली बात नहीं है।
हम्म।
और इसके अलावा गौरव ने बताया है कि जब डोर्स लॉक हो जाते हैं Hasan, तो एयरप्लेन जो है वो इन फ्लाइट मोड में आ जाता है टेक्निकली, ठीक है। तो कायदे से आप उसी हिसाब से बिहेव करेंगे एज अ passenger जैसे कि आप एक फ्लाइट में करते हैं।
हम्म।
अब ठीक है, पैसेंजर्स को इतनी नॉलेज नहीं होगी टेक्निकल के यार, उनको तो यही लग रहा है ना कि हम टारमैक पे खड़ा हुआ है एयरक्राफ्ट और हम अभी टेक ऑफ नहीं हुए हैं, तो दरवाजे खोल सकते हैं, इसमें इतना बड़ा क्या इशू है। लेकिन ठीक है, उनके टेक्निकल प्रोटोकॉल्स होते हैं और वो दरवाजे जो हैं वो किसी स्पेशल कंडीशन में ही खोले जा सकते होंगे।
लेकिन अल्टीमेटली आपको देखना यह है कि क्या आपके स्टेक पे था वहां पर। ये असॉल्ट करने से, मतलब इन्होंने क्या सोचा कि असॉल्ट करने से कैप्टन डर से या कैबिन क्रू डर से वो दरवाजे खोल देगा, या पता नहीं इन्होंने क्या सोचा। बट एक ये इंसिडेंट ऐसा है जिसमें दोनों ही साइड जो है वो स्ट्रांग है। पर हम यहाँ पर ये पहले ही एस्टेब्लिश कर दें कि जिस तरीके का असॉल्ट ये हुआ आ, sahil kataria के द्वारा, ये किसी भी तरीके से जस्टिफाई नहीं किया जा सकता है। पर मेन पॉइंट जो इन्होंने यहाँ पर बोला है वो है कि पायलट जो है वो बाहर आकर अनाउंसमेंट कर रहे हैं इस वीडियो में अगर देखें तो, जबकि technically by the book Gaurav का कहना है कि तीन सेकंड या समथिंग लाइक that से ज्यादा वो कॉकपिट का दरवाजा नहीं खुलना चाहिए, और वो जब खुलता भी है तो जो कैबिन क्रू है वो वहां पर एक हिंड्रेंस क्रिएट कर देते हैं जो फूड कार्ट्स होती हैं उनको लगाकर।
हम्म, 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 हम्म,
तो कहने का मतलब ये है कि आप उस दरवाजे को खोलकर अनलिमिटेड टाइम के लिए वहां खड़े होकर अनाउंसमेंट नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। अभिषेक, ये बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स होता है, मतलब जहां पे तीन सेकंड के लिए सिर्फ ये अलाउड होता है दरवाजा उनका खुलना, वहां पर ये तो खड़े होकर और बाकायदा डिस्कशन कर रहे हैं वहां पे पैसेंजर्स से।
हैं, हैं। हैं, हैं।
तो ये तो खैर अपने आप में एक इन्वेस्टिगेशन है जो I am sure DGCA और जो एयरपोर्ट अथॉरिटीज हैं वो करेंगी इसको लेके।
हैं, हैं।
लेकिन इसके अलावा तुम ये देखो कि जो अनाउंसमेंट उन्होंने वहां पर आकर किया पैसेंजर्स के सामने, वो अपने कॉकपिट में बैठ के वहां से अनाउंसमेंट कर सकते थे, वहां से इंफॉर्मेशन दे सकते थे डिले की, क्योंकि उनको ये मालूम था कि दस घंटे लगभग हो चुके हैं, जितना डिले ऑलरेडी वहां पे हो चुका था फ्लाइट को, तो पैसेंजर्स अपने एंड पे एजिटेटेड होंगे।
हाँ,
और जो हुआ वो देखो इम्पॉसिबल तो नहीं था प्रिडिक्ट करना कि ऐसा कुछ केस हो सकता है, और जहां पे दो सौ पैसेंजर्स के आसपास हैं, कोई भी एक उस तरह से अनरूली बिहेवियर दिखा सकता है।
हाँ, हाँ,
तो ठीक है, ये इंसिडेंट हुआ, लेकिन इससे हमें काफ़ी लर्निंग मिली है और काफ़ी सारी चीज़ें अभी हम इसमें और आगे डिस्कस करेंगे। वैसे आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपके एक्सपीरियंसेस क्या रहे हैं प्लेन डिलेज के, एयरपोर्ट्स के, क्या अच्छे एक्सपीरियंस हैं, क्या बुरे एक्सपीरियंसेस हैं, कहाँ पर आपका प्लेन कभी लेट हुआ और आपने कैसे रिएक्ट किया। यहाँ पे अभिषेक एक टेक्निकल पॉइंट आता है आरवीआर का, मतलब जो आपको विजिबिलिटी जितनी है उसके बारे में, कि जब आप टेक ऑफ करते हैं तो उस टाइम पे 125 मीटर की विजिबिलिटी होनी चाहिए, और जब आप लैंडिंग करते हैं उस टाइम पे 100 मीटर्स की विजिबिलिटी में भी लैंडिंग हो जाती है।
हाँ, हम्म,
तो वहां पर जो उस प्लेन में लोग बैठे हुए थे वो रनवे पर देख रहे हैं कि प्लेन लैंड हो रहे हैं।
हम्म,
तो अगर आप मान के चलें 112 मीटर की विजिबिलिटी थी, आरवीआर था उस टाइम पे, तो फ्लाइट लैंड तो कर सकती है, ठीक है। फिर जैसे ही 112 से 130, 135 विजिबिलिटी हुई तो कुछ जो क्यू में वो हैं प्लेन्स हैं वो टेक ऑफ भी कर सकते हैं। अब जो पैसेंजर्स हैं उस प्लेन के अंदर वो देख रहे हैं कि भाई एयर स्ट्रिप पर लैंडिंग भी चल रही है और कुछ टेक ऑफ भी कर रहे हैं, और हमारा ये जो पायलट है ये टेक ऑफ नहीं कर रहा है, तो क्या, क्या मतलब वो है, ये नौसिखिया पायलट है या ये अभी अभी न्यूबीज है या ये इसको मतलब फॉग में टेक ऑफ करना नहीं आता, क्या मतलब है, ये झूठ कह रहा है हमसे, ही is lying.
हम्म, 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 hmm,
और इस तरह से फिर वो पूरा जो आ, वो है आ, झगड़ा कह लो से या लड़ाई कह लो वो आगे बढ़ी। तो उसने ये वर्ड बोला
हाँ यार, और मतलब मुझे नहीं लगता कि there is any reason for any pilots to lie. If anything भाई हमें ये समझना चाहिए कि पायलट जो है उसकी भी तो अपनी फैमिली है। भाई जैसे आप अटके हुए हैं दस घंटे उस फ्लाइट में, वैसे वो पायलट भी अटका हुआ है। इफ एनीथिंग उसकी तो वो ड्यूटी आवर्स जो हैं वो भी एक्सटेंड हो चुके है ना। आप तो कम से कम अपने लेजर में बैठे हुए हैं, ठीक है, आपके भी इनकन्वीनियंसेस हैं, आप कहीं और जाना चाहते होंगे, कई पैसेंजर्स की कनेक्टिंग फ्लाइट्स होती हैं। तो मेरे साथ ऐसा पर्सनली भी हुआ है कि मे, मेरी flight delay के चक्कर में एक कनेक्टिंग फ्लाइट जो मेरी आगे किसी एक और लेग में थी वो मिस हो गई। तो ठीक है, आपकी तरफ भी इनकन्वीनियंस है और पायलट की तरफ भी इनकन्वीनियंस है, बट अल्टीमेटली ये फैक्टर्स ऐसे हैं जो ना आपके हाथ में है एज अ पैसेंजर्स, जो कि कभी वैसे भी नहीं होने वाले, और पायलट्स के हाथ में भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो है जान का रिस्क। अगर उस एक पूरे एयरक्राफ्ट में इंक्लूडिंग एवरीबडी, मान लीजिए कि 250 लोग बैठे हैं या 200 लोग बैठे हैं, या छोटा अगर एयरक्राफ्ट है तो उसमें 100-150 लोग बैठे हैं, तो उन सबकी जानों की जिम्मेदारी उस समय उस कैप्टन की है, उस पायलट की है। जब तक वो आपको टेक ऑफ करा रहा है from your base location to your destination, तब तक के लिए वो जिम्मेदारी, भावी जिम्मेदारी एयरलाइंस की और उस पायलट की खासतौर पे बनती है। तो क्या वो उन सारी जानों को रिस्क पे रख के मतलब टेक ऑफ करा दे आपको? और अगर वो आपको रीजंस दे रहा है कि नहीं नहीं हम कर सकते हैं, कोई ऐसा एक एनवायरमेंटल फैक्टर है जो हमें प्रिवेंट कर रहा है टेक ऑफ करने से, तो वो झूठ बोल रहा है। तो ऐसा मुझे लगता है कहना गलत है कि पायलट झूठ बोल रहा है या कैबिन क्रू झूठ बोल रहा है, मतलब झूठ बोलने जैसा इसमें कुछ भी नहीं है। अल्टीमेटली वो आपकी लाइफ की सिक्योरिटी के लिए ही आपको डिले करवा रहे हैं। आ, लेकिन मुझे ये लगता है Hasan कि जब इतनी देर तक वो एयरक्राफ्ट वहां था तो क्या कोई ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट वहां नहीं किया जा सकता था उन लोगों को वापस एयरपोर्ट पे ले जाने का?
नहीं अभिषेक, उसकी कोई पॉसिबिलिटी होती नहीं है। एक बार आप जो फ्लाइट में आ जाते हैं ना, तो जो एयरपोर्ट अथॉरिटीज हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म हो जाती है और आप उस फ्लाइट में आ गए, फ्लाइट जो है वो बिल्कुल इन फ्लाइट मोड में आ गई, अब बस उड़ना बाकी है उसको।
हम्म।
तो वो फ्लाइट वेट करती है एटीसी के सिग्नल के लिए। जैसे ही उनके पास सिग्नल आता है कि अब 125 मीटर से ऊपर विजिबिलिटी हो गई है और अब आप आराम से फ्लाई कर सकते हैं, तो उनको फौरन फ्लाई करना पड़ेगा। तो ये नहीं होता कि वो प्लेन में आ गए फिर वो वापस गए, क्योंकि जो एयरपोर्ट्स हैं उनकी कैपेसिटी भी लिमिटेड होती है। अगर वो वापस एयरपोर्ट में जाते हैं तो फिर उनका सिक्योरिटी चेक होगा, ठीक है, तो वो कितना एक एयरपोर्ट अथॉरिटी के लिए एक्स्ट्रा काम बढ़ गया। वैसे ही इतना बर्डन है, इतना ज्यादा बैकलॉग चल रहा है, फ्लाइट्स डिले हैं, तो जहां पे एक फ्लाइट जानी थी वहां दस-दस फ्लाइट्स के पैसेंजर्स वहां पर एयरपोर्ट के अंदर आए हुए हैं, तो बहुत ज्यादा रश हुआ है, लोग एजिटेटेड हैं, जितने लोग एयरपोर्ट्स में होंगे वो भाग रहे हैं यहाँ से वहां, दौड़ रहे हैं, अथॉरिटीज को बुलाओ, एयर क्रू से जो क्रू है उसका क्रू मेंबर्स हैं उनके साथ लड़ रहे हैं। तो इसीलिए एक बार वो फ्लाइट में जो चले गए, अनलेस कि कोई बहुत ही ज्यादा इमरजेंसी कोई आ, कोई रीजन है उनके पास, कोई मेडिकल इमरजेंसी हो गई या अदरवाइज, तो उनको फिर वापस नहीं जाने दिया जाता।
हाँ नहीं, लेकिन इसमें सोचने की बात यह है कि एयर ट्रैवल जो है वो इतना एक्सपेंसिव है, स्पेशली आफ्टर कोविड तो prices are you know going through the roof. वहाँ पर इतना पैसा खर्च करने के बाद अगर इस तरीके का एक इनकन्वीनियंस हो रहा है जहाँ पर passengers are made to sit in the plane दस घंटे के लिए, ठीक है, आई अंडरस्टैंड कि वो दस घंटे उनको इमीडिएटली नहीं बताया गया होगा कि ये दस घंटे तक अब फ्लाई नहीं करेगा, उनको शायद सिग्नल मिल रहे होंगे कि you know अब पंद्रह मिनट में रिविजिट करेंगे विजिबिलिटी या एक घंटे बाद दोबारा रिविजिट करेंगे या समथिंग टू दैट इफेक्ट।
हम्म। हम्म।
लेकिन फिर भी क्या कोई ऐसे अरेंजमेंट्स होने चाहिए जिन जो इस तरीके की कंडीशंस में एयरलाइंस और एयरपोर्ट को मिलके करने चाहिए, तो उसके बारे में हम कुछ पॉसिबिलिटीज भी आगे डिस्कस करेंगे।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, इसमें एक और इंटरेस्टिंग वीडियो सामने आया है जो लल्लन टॉप ने अपने चैनल पर चलाया है। तो वो कोई एक रशियन मॉडल है जो पूरे इस इंसिडेंट का ब्यौरा दे रही हैं और वो बता रही हैं कि उस एयरलाइन में जो ये passenger था जिसको इतना गुस्सा आ गया या बाकी पैसेंजर्स को भी बहुत गुस्सा आया था, वो इसीलिए आया था क्योंकि जो कैप्टन थे उन्होंने आके अनाउंसमेंट किया कि आप लोगों की वजह से, आपके इतने सारे सवालों की वजह से हमारा क्रू डिस्ट्रैक्ट हो गया और हमारा एक क्यू जो एटीसी से मिला था हमें टेक ऑफ करने के लिए वो हमने मिस कर दिया, अब ये फर्दर डिले होगी और उसके रीजन आप हैं। तो ये मुझे लगता है कि while we can not confirm और डिनाई दैट, मुझे लगता है कि ऐसा अगर कहा गया है तो ये बहुत गलत है, क्योंकि देखो जो क्रू मेंबर्स हैं या ये जो पायलट्स खुद भी हैं, ये इस तरीके की सारी सिचुएशंस के लिए ट्रेन किए जाते हैं।
हम्म।
इनफैक्ट इससे वर्स्ट सिचुएशंस के लिए ट्रेन किए जाते हैं। अनरूली पैसेंजर्स कोई बहुत नई चीज़ नहीं है, वर्ल्ड वाइड हमने देखा है हज़ारों ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं और रिसेंटली तो कुछ ज़्यादा ही होने लगे हैं जिसके बारे में हम अभी आगे बात करेंगे। अगर आपके साथ भी ऐसे इंसिडेंट्स कभी हुए हैं जहां पर आपने अपने आप को इस तरीके की एक कॉम्प्रोमाइजिंग स्टेट में पाया है, ईदर विद अनदर passenger या फिर एयरलाइन या क्रू मेंबर्स के साथ, तो वो हमें ज़रूर बताइए। बट यार coming back to that point Hasan, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कहा गया होगा, लेकिन अगर कहा गया है कि पैसेंजर्स ही इस डिले का रीजन है तो ये तो एक बड़ा गलत स्टेटमेंट होगा।
हाँ, लेकिन अभिषेक, इनकी जो बात है ना उसको हम कंफर्म नहीं कर सकते, क्योंकि ये मैम जो थी, जो कह रही हैं कि मेरा ये वीडियो है, मैंने पोस्ट किया है, वो तो खुद ही नहीं थी उस फ्लाइट में।
हम्म।
उनके क्रू मेंबर्स थे, मतलब जो ग्रुप के मेंबर्स होते हैं, जो भी वो शायद मॉडल हैं या जो भी थी, तो उनके टीम मेंबर्स फ्लाइट में थे।
हम्म।
अब उनके टीम मेंबर्स ने कुछ सुना, इन मैडम को कुछ बताया, फिर इन्होंने आगे किसी को कुछ बताया, फिर ये बात हम तक पहुंची। तो अब वो कितनी बार चेंज हो गई है और उस बात का मतलब क्या था, ये हम नहीं कह सकते करेक्टली, तो it is just speculating.
हम्म। लेकिन अगर यार ये स्टेटमेंट दिया भी गया एक पायलट के द्वारा या किसी क्रू मेंबर के द्वारा, that still does not warrant a physical assault. In fact, nothing warrants a physical assault.
Absolute not.
Physical assault एक ही कंडीशन में शायद जायज ठहराया जा सके, वो भी होता है सेल्फ डिफेंस। वो भी जब आपके ऊपर एक लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन बन गई हो और आप अपने सेल्फ डिफेंस में एक फिजिकल असॉल्ट पे रिजॉर्ट कर सकते हैं, वो भी एक बहुत ही ज्यादा स्पेशल केस होता है। Otherwise nothing warrants a physical assault.
हाँ नहीं अभिषेक, ये भी तुम सोचो ना कि जो क्रू मेंबर्स हैं वो क्या क्या सहें, मतलब डांट भी सह रहे हैं वो, अब मार भी सह रहे हैं।
हम्म।
मतलब क्या हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कल को कोई भी flight delay हुई तो चार पांच उसमें से जो तगड़े पैसेंजर्स हुए उसने कहा हाँ भाई पायलट कौन है, उसे भाई साहब मार रहे हैं, मुक्के मारे, घूसे मारे, और फिर कहा अब फ्लाइट चलाओ, अब हमारा गुस्सा जो है वो उतर गया है।
हम्म।
तो वो बेचारा जो पायलट है वो फिजिकली अब्यूज्ड, उस बेचारे को मार पड़ी हुई, फिर वो उस मेंटल कंडीशन में क्या वो मतलब can he fly a plane after that? तो क्या हम अगर ये सोचेंगे कि डिले होने की वजह से हम कैप्टन को, क्रू को डांटेंगे, मारेंगे, तो क्या हमारी जर्नी उतनी स्मूथ हो सकती है? क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें वो वर्ल्ड क्लास सर्विस दे सकते हैं? तो ऐसे ही काफी सारे इंसिडेंट्स पास्ट में भी हमारे सामने आए हैं जहां पर पैसेंजर्स जो हैं वो बस फालतू में ओवर पावर करते हैं कैबिन और क्रू के ऊपर।
हम्म,
कुछ उसके हम इंसिडेंट्स देख लेते हैं।
Pointing finger on me and yelling on me. My crew is crying because of you. Please try to understand there's a card, there are counted, means uplifted. We can only serve what your Because you are yelling on us.
Why are you yelling? Excuse me, please.
No, I am so sorry, sir, but you cannot talk to the crew like that. I am peacefully listening to you with all due respect, but you have to respect the crew as well.
Why are you yelling? Yes, where I'm disrespecting
Then why are you yelling on me, pointing me like that?
You are yelling me on.
You I was peaceful.
Why are you yelling? Shut up!
You shut up! I'm sorry, you cannot talk to me like that. I'm also an employee here. Your boarding pass shows sandwiches, so I can only serve.
You are a servant of this.
Yes, I'm an employee. I'm not your servant. I am an employee. I am not your servant.
Don't yell.
Then you don't yell on me.
Don't yell.
अभिषेक, एक फैक्ट है जो मैं तुम्हें बता रहा हूं। वर्ल्ड की टॉप फाइव जो सबसे मुश्किल जो जॉब्स होती हैं उनको तुम लिस्ट करो, उसमें एक होगा पायलट और एक होगा एटीसी, एयर ट्रैफिक कंट्रोल।
हम्म। हम्म, हम्म,
सबसे थैंकलेस जॉब्स हैं ये, जो पायलट भी है, जो क्रू भी है, जो एटीसी भी है, कोई उनको thank नहीं करता।
हम्म, हम्म, हम्म,
प्लेन जाके जब लैंड भी करता है ना, रुकता है, तो हर इंसान को जल्दी होती है कि हम बस ऊपर से अपना सामान निकालें और कितनी जल्दी हम जाएं, कितनी जल्दी बेल्ट पे सबसे पहले अपना सामान लें और बाहर भागें।
हम्म,
लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि हमारी जान पिछले एक घंटे से, डेढ़ घंटे से, पांच घंटे से एक पायलट के हाथों थी। उसने हमको कितना सेफली टेक ऑफ किया, कितना सेफली लैंड किया, तो उसको कुछ एक thank you का मैसेज तो दें।
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
लेकिन लोगों के दिल से तो बस यही निकलता है, अरे वो फ्लाइट पांच मिनट लेट हो गई, अरे आधा घंटा लेट हो गई, अरे दस मिनट लेट हो गई।
हम्म,
लेकिन उसने आपकी जान को प्रिजर्व किया इस पूरे रास्ते, सेफली लैंड किया, आपका कंफर्ट देखा, वो किसी को याद नहीं रहता।
हम्म। हाँ यार, और मैं तुम्हें बता सकता हूँ, अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से बता सकता हूँ, आप अगर थोड़ा सा नाइसली उनके साथ बिहेव करते हैं तो you know the cabin crew goes out of their way to support you, to help you and to provide better services to you. तो ऐसा भी होता है, लेकिन ये बहुत अनफॉर्चुनेट है। अब देखो, एयर होस्टेस की और फ्लाइट स्टीवर्ड की बात हो ही रही है, तो तुम यूट्यूब पे कभी सर्च अगर करो तो एयर होस्टेसेस ने अपने वीडियो डाले हुए हैं क्यों उनको वो जॉब छोड़नी पड़ी। मतलब इतना स्ट्रेसफुल उनका ये जॉब होता है, schedules are all over the place, कभी रात में उठ रहे हैं, कभी फिर डबल शिफ्ट हो रही है उनकी, कभी किसी के फटीग के लिए कवर कर रहे हैं एंड सो ऑन, राइट।
और डिस्पाइट ऑल ऑफ दैट उनको इस तरह से ट्रीट किया जाता है जैसे कि लिटरली जैसा ये कह रही हैं that they are the servants of the passengers. तो मुझे लगता है थोड़ी सी कर्टसी यहाँ पर ज़रूरी हो जाती है।
हम्म।
अब देखो एक और मैं तुमको इसका एक एंगल दिखाता हूँ जो होता है सेलिब्रिटीज का सो कॉल्ड, या फिर आ, कुछ वी वी आई पीज का। तो देखा गया है कि कितने ही केसेस में, जैसे अभी एक पीछे आदित्य नारायण का एक वीडियो आया था जहां पर वो मतलब वर्बली अब्यूज करते हुए दिखे एक फ्लाइट मेरे ख्याल से ग्राउंड स्टाफ को, just because of you know this guy asking some documents या कुछ एक जो भी प्री रिक्विजिट होगा।
हम्म।
मतलब it does not cost you to be humble. अगर वो कोई अपने प्रोटोकॉल के तहत आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं तो आप दिखा दीजिए ना, उसमें इतना you know high handed behaviour दिखाने की जरूरत नहीं है। ऐसा ही एक दूसरा वीडियो आया था साध्वी प्रज्ञा का, जो उन्होंने पूरी की पूरी फ्लाइट ही डिले करा दी। मतलब आप वहां लेट पहुंच रहे हैं लेकिन आपने वो वीआईपी कार्ड अपना खेल दिया और उसके बाद आपने पूरी फ्लाइट को डिले करा दिया। तो ये भी कहां तक जायज है यार, ये जो वीआईपी कल्चर है या एक जो सेलिब्रिटी कल्चर है। अब आप देखिए सेलिब्रिटीज जो हैं वो जरा से डिले को लेके, जरा से किसी इनकन्वीनियंस को लेके what they do is they directly take to the social media और वहां पर एक ट्वीट कर देंगे, एक पोस्ट कर देंगे, उसमें लिखेंगे कि कैसे उनको दुनिया भर का इनकन्वीनियंस हो गया जरा से डिले की वजह से। भाई अगर डिले हो भी रहा है और किसी ऑपरेशनल रीजन की वजह से हो रहा है जिसके लिए फ्लाइट जो है, एयरलाइन जो है, staff, crew members, everybody is apologising, तो वहां पर आप सोशल मीडिया पर जाके इमीडिएटली और इस तरह का एक जो इशू को प्रोपोगेट कर देते हैं वो मुझे लगता है थोड़ा सा आउट ऑफ प्लेस होता है। क्योंकि अगर जेन्युइनली कोई प्रॉब्लम है, और ऐसा नहीं है कि एयरलाइंस जो हैं वो सब बिल्कुल ही वाइट लिलीज हैं, कोई कभी उनसे गलती नहीं होती है या वो जानबूझ के कभी इनकन्वीनियंस नहीं करते, ऐसा भी बहुत बार होता है that they play the rule card या द पॉलिसी कार्ड और उसके बिहाफ पे आपको वो बहुत तरीके के इनकन्वीनियंसेस देते भी हैं, लेकिन उसके प्रोसीजर्स हैं, डीजीसीए एक अथॉरिटी है, आप पहले वहां रिपोर्ट करिए। क्या आपके इशू सोशल मीडिया पे सॉल्व होने वाले हैं?
अभिषेक, ये भी होता है कि जितने भी पैसेंजर्स हैं, देखो वो इनको एक तरह से अपना आइडल मानते हैं, इनको फॉलो करते हैं।
हम्म हम्म
अगर ये कोई भी छोटी से छोटी प्रॉब्लम होने के बाद भी उसको सीधे ब्लो कर देंगे सोशल मीडिया पे, तो लोगों के लिए भी ये मैसेज जाता है कि यार हमें हमारी flight delay हुई, ट्रेन डिले हुई, बस डिले हुई, कुछ भी हुआ तो सीधे उसका आउट ऑफ प्रोपोर्शन उसको ब्लो करो और सीधे सोशल मीडिया पे डाल दो, which I think is unfair.
बिल्कुल। हम्म
तो देखो ये क्रू के लिए कहा जाता है, केबिन क्रू के लिए, कि दूर से लगता है कि कितनी एक अच्छी एक, एक काम है ये कि भाई यहाँ से अभी फ्लाई किया आपने, आप वहाँ पहुँच गए, फिर you are you know always in airplane और कितना मज़ा आता होगा। आप होटल्स में बिटवीन टू फ्लाइट्स आप फाइव स्टार होटल्स में रहते हैं, बहुत मज़े की लाइफ होगी, लेकिन बहुत स्ट्रेसफुल लाइफ है।
मतलब जो आप पर पैसेंजर्स का प्रेशर होता है डिले को लेके, अच्छा खाना नहीं मिला हमें, ये हुआ वो हुआ, सारे दुनिया भर के डिससेटिस्फैक्शंस, जो केबिन क्रू होता है उसे भी अलग-अलग सिचुएशन संभालनी पड़ती है। मतलब कभी-कभी दो पैसेंजर्स में फाइट हो जाती है, कभी वो प्लेन बिल्कुल अपना मिड जर्नी है, ऊपर हवा में उड़ा है, उस टाइम पे फाइट हो गई, अब वो कैसे संभालें उसको।
हाँ। हाँ। हम्म,
फिर कभी टेक ऑफ से पहले हो गई, कभी लैंडिंग के बाद हो गई, अलग-अलग सिचुएशन में, वो भी तो एक उनकी बेचारों की सफरिंग का पार्ट है।
हम्म, हम्म, मैं यार तुम्हें अपना एक रीसेंट केस बताता हूँ। अभी दस दिन पहले मैं एक फ्लाइट में था and all I did was just thanked the cabin crew for their services. तो सिर्फ इतना ही कर देने पर मतलब उन्होंने एक हल्का सा नोट ऑफ अप्रिसिएशन एक टिश्यू पेपर पे लिख के मुझे दिया। तो ये दिखाता है कि ये लोग एक सिर्फ thank you के भूखे हैं, है ना। मतलब जिस तरह का काम ये लोग कर रहे हैं वो इतना ज्यादा स्ट्रेसफुल काम है। All you need to do is acknowledge that and appreciate that if you can, and and be a nice passenger yourself. अच्छा, स्पीकिंग ऑफ नाइस पैसेंजर्स यार Hasan, एक क्लिप और आई है अभी रिसेंटली जो शायद मुंबई एयरपोर्ट की है, जहां पर पैसेंजर्स डिले हो गए और उन्होंने शायद अभी तक फ्लाइट बोर्ड नहीं करी थी, बट वो डिले वहां पर अनाउंस हुआ और उनको फिर खाना जो सर्व किया गया है वो टारमैक पर बिठा के सर्व किया गया है। अब ये मतलब पैसेंजर्स तो चलो नाइस थे तो उन्होंने वो एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन ये अपने आप में कितना बड़ा एक सिक्योरिटी कंसर्न है जिसके लिए I think DGCA ने इनके ऊपर I think they have been slapped about 1.2 crore की पेनल्टी लगाई है, and I think rightly so, क्योंकि ये इस तरीके की अगर चीज़ें होने लगेंगी तो मतलब एक तो ये अजीब दिख भी रहा है जिस तरह से ये चीज़ हो रही है, प्लस सिक्योरिटी कंसर्न भी है। मतलब उस टारमैक पे आप पैदल भी नहीं चल सकते हैं, आपको फ्लाइट से उतरना होता है और सीधे आपको वो बस बोर्ड करनी होती है अगर आप टारमैक पे हैं तो, या फिर आपको वो बस लेकर जाती है और उस बस से आप बस को डीबोर्ड करते ही फ्लाइट को बोर्ड करते हैं। तो इतनी वो टाइट सिचुएशन होती है and it is manned by people, तो आप इधर उधर नहीं जा सकते, फोटोज नहीं ले सकते इन सो मेनी केसेस। छोटे एयरपोर्ट्स जो होते हैं उन पे भी it is manned और एक पर्टिकुलर जो पाथ होता है उसी पर आपको चलना होता है एंड सो ऑन। अब आप वहां पर बिठा के फूड सर्व कर रहे हैं, किसी का बच्चा है, कोई वहां से भाग गया, कुछ हो गया और किसी भी तरीके का एक एक्सीडेंट हो जाता है, who is going to take the responsibility for that? तो इस तरह के इवेंट्स भी आप बहुत देखने को मिलते हैं विच मस्ट बी अवॉइडेड। तो Hasan, इसको कंक्लूड करते टाइम हम थोड़े से सॉल्यूशंस डिस्कस कर लेते हैं, प्रोबेबल सॉल्यूशंस इसके क्या हो सकते हैं।
देखो, सबसे एक इंपॉर्टेंट लॉन्ग टर्म सोल्यूशन तो Gaurav Taneja ने ही अपने वीडियो में बताया है, जिसमें ही सेड that कि जो एयरपोर्ट्स हैं उनकी जो कैपेसिटी है वो बढ़ाने की जरूरत है। जो दिल्ली एयरपोर्ट है फॉर एग्जाम्पल, तो वहाँ के टर्मिनल्स बहुत छोटे हैं और ज़रा सा भी अगर कोई डिले होता है ड्यू टू फॉग या और किसी वेदर कंडीशन की वजह से, तो वो बहुत ज़्यादा ही वहाँ पे क्राउड बढ़ता जाता है।
हम्म।
पैसेंजर्स जो हैं वो फिर इस तरह से उनका मिसमैनेजमेंट होता है और इनकन्वीनियंस बढ़ती है। तो सबसे पहले जो कैपेसिटी है टर्मिनल्स की वो बढ़ानी चाहिए। अगर एक टर्मिनल दो टर्मिनल पे नहीं आ पा रहे हैं तो एक तीसरा फिर आप टर्मिनल, चौथा टर्मिनल बनाइए। तो that is one of the solutions. तो एविएशन मिनिस्टर जो हैं jyotiraditya scindia, उन्होंने बहुत ही मतलब स्पेसिफिकली ये बताया है और इस बात को रियलाइज कराया है लोगों को कि जितने भी स्टेक होल्डर्स होते हैं, चाहे वो ग्राउंड स्टाफ हो, चाहे वो केबिन क्रू हो, चाहे वो पायलट हो, चाहे एटीसी हो, they work round the clock.
हम्म।
आपकी जो एक, एक जो यात्रा है, जो जर्नी है, उसको सेफ बनाने के लिए, फॉग का जो इम्पैक्ट है वो कम से कम हो उसके लिए, तो हमें उनको उनके तरफ थैंकफुल होना चाहिए।
हम्म।
और उन्होंने ये भी कहा है कि बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है फॉर सच केसेस, जहां पर कोई भी पर्सन है is resorting to violence किसी तरह का, that will in fact not be tolerated.
बिल्कुल। हाँ, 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 हाँ।
साथ ही साथ उन्होंने डीजीसीए को यह भी डायरेक्ट किया है कि पैसेंजर्स के साथ सारी जो एयरलाइंस हैं उनको ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और जो भी कंडीशन है, जिस वजह से भी डिले हो रहा है फ्लाइट, वो उनको अपडेट देना चाहिए सिंसियरली कि भाई ये फॉग की वजह से है या कितना उनको टाइम लगेगा, ताकि जिससे उनको इनकन्वीनियंस जो हो रही है वो कम से कम हो।
बिल्कुल। और देखो यार, ये तो फिर भी एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन है कि एयरपोर्ट्स की कैपेसिटी बढ़ाई जाए या उसमें टर्मिनल्स ऐड किए जाएं। ये ना ही तो ओवरनाइट हो सकता है और कुछ सिटीज यार बहुत छोटी होती हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप आगरा का एयरपोर्ट देखें तो वो एक डिफेंस एयरपोर्ट है। सिमिलरली गोवा का एयरपोर्ट है वो डिफेंस एयरपोर्ट है। पुणे का एयरपोर्ट है, वो बहुत छोटे एयरपोर्ट्स हैं। वहां पर मुझे लगता है एक लेवल के बियॉन्ड जाकर टर्मिनल्स या फिर एयरपोर्ट के एक्सपेंशंस होना लगभग इम्पॉसिबल है। तो ऐसे केसेस में मुझे लगता है एक इमीडिएट सॉल्यूशन जो हर एयरलाइन को करना चाहिए वो है एक अंडरटेकिंग उनको जारी करनी चाहिए while the customer is booking the tickets.
हम्म।
उसी समय पर एक अंडरटेकिंग आनी चाहिए और उसमें क्लियर कंडीशंस लिखी होनी चाहिए कि बिकॉज ऑफ इनक्लेमेंट वेदर या बैड वेदर, क्योंकि यार देखो ये तो हर साल होना है ना, फॉग की सिचुएशन तो हर साल होनी है। ये जो प्रॉब्लम है ये आपके सिलेबस में ही है या आउट ऑफ सिलेबस प्रॉब्लम नहीं है जिसके लिए आप all of a sudden startle हो गए, अरे अब कैसे मैनेज करें या व्हाट नॉट, राइट। तो ऐसे टाइम पर जहां पर वेदर आपको पता है, स्पेशली इन दीज मंथ्स जहां पर दिसंबर जनवरी का जो पीरियड होता है, वहां पर उनको चाहिए कि एक ऐसी अंडरटेकिंग जो है वो साइन कराई जाए और जब तक वो साइन ना हो तब तक आप टिकट ही इशू ना करें। लेकिन इसमें प्रॉब्लम मैं तुम्हें बताता हूँ क्या होती है। In fact this is one of the secrets of airlines aviation industry का, जो होता है ओवर बुकिंग से रिलेटेड। तो इसमें क्या होता है कि जितनी भी फ्लाइट्स होती हैं, मतलब अगर तुम्हें नहीं पता तो you will be surprise to know, अपनी कैपेसिटी से वो पाँच, दस, पंद्रह सीट्स ज़्यादा ही बुक करके चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास 180 सीट्स हैं तो वो शायद 200 टिकट सेल कर देते हैं।
अब ये वो क्यों करते हैं? ये वो इसलिए करते हैं कि अगर कोई नो शोज होते हैं लास्ट मिनट पे या फिर आ, किसी ने लास्ट मिनट कैंसिलेशंस कर दिए, तो वो अपने प्रॉफिट्स पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। उनको अल्टीमेटली पाँच दस एक्स्ट्रा पैसेंजर्स होते हैं जो वो उनको अकोमोडेट करके अपनी फुल बुक्ड एक फ्लाइट जो है वो ऑपरेट करते हैं।
हाँ, लेकिन वेब चेक इन भी तो होता है, और अगर जैसे सारे ही लोग शो अप हो जाएं फिर क्या होता है?
हाँ, ऐसा हो भी जाता है कई बार, specially at the time of festivities and what not. वहाँ पर अगर सारे कस्टमर शो हो जाते हैं, सारे पैसेंजर शो अप हो जाते हैं, तो जो ओवर बुक्ड फ्लाइट्स होती हैं तो उसमें भी एक लेवल होता है। जैसे अगर आप डायरेक्टली एयरलाइंस के साथ बुक करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप गो indigo में फ्लाई कर रहे हैं और गो indigo की वेबसाइट पे जाके बुक करते हैं, या फिर आप स्पाइस जेट की वेबसाइट पे, विस्टारा की वेबसाइट पे जाकर बुक करते हैं, तो उन पैसेंजर्स को प्रेफरेंस दिया जाता है। लेकिन जो एग्रीगेटर्स होते हैं, so for example Make My Trip या Goibibo, Ease My Trip and so on and so forth, तो इनसे बुकिंग जो होती है उनको फिर सेकंड प्रेफरेंस दिया जाता है। उन पैसेंजर्स को भी जो इन साइट्स के थ्रू, एग्रीगेटर्स के थ्रू आते हैं, लास्ट मिनट पे क्योंकि ये लोग बम्प कर रहे होते हैं दूसरी फ्लाइट्स में, तो उनको कुछ एडिशनल वाउचर्स दे दिए जाते हैं कि आप हज़ार रुपये का वाउचर ले लीजिए और नेक्स्ट फ्लाइट ले लीजिए। तो ऐसे कुछ पैसेंजर्स जहां पर जिन लोगों को कोई टाइम की जल्दी नहीं होती है सच, तो वो लोग वो वाउचर्स के अगेंस्ट थोड़ा सा डिले एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो पॉइंट ये है कि यार ऐसी कंडीशंस में मुझे लगता है कि यार प्रॉफिट्स को थोड़ा सा बैक बर्नर पर डाल के सेकंड प्रेफरेंस देके प्रेफरेंस देनी चाहिए सर्विसेज पे। अब अल्टीमेटली ऐसा इंसिडेंट जो हुआ, आपका कैबिन क्रू पे असॉल्ट हुआ, पायलट पे असॉल्ट हो रहा है, किस तरीके की स्ट्रेसफुल सिचुएशन में आप अपने पायलट्स को और कैबिन क्रू को डाल रहे हैं, उससे तो अच्छा है कि आप दो सीट या चार सीट या दस सीट कम फ्लाई कर लें, लेकिन कम से कम ऐसी चीज़ ना हो जिसमें किसी भी तरीके का पैसेंजर्स को सिक्योरिटी रिस्क हो, साथ ही साथ आपके अपने कैबिन क्रू या पायलट्स को किसी भी तरीके का हार्म हो। स्पीकिंग ऑफ पैसेंजर्स, पैसेंजर्स के लिए भी यार हम लोगों को भी चाहिए कि हम थोड़े से ज़्यादा पेशेंट हों, थोड़ा सा ज़्यादा अवेयर हों। कई लोग तो यार जानते भी नहीं हैं, अपने राइट्स नहीं जानते हैं, और राइट्स अगर जानते भी हैं तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं जानते हैं। मतलब rights can never be spoken of in isolation. So whenever rights are spoken of, इस कंट्री में जब भी राइट्स की बात होती है तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज की भी बात होती है। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है कि हम यार खुद थोड़ा सा अवेयर भी हों इन सब चीज़ों को लेके, जाने कि क्या ऐसी कंडीशंस में होता है, क्यों ऑपरेशनल डिलेज क्या होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर ऑपरेशनल डिलेज को हम इंटरवीन कर रहे हैं एज पैसेंजर्स, तो ये एक ऑफेंस है जिसके लिए आप बुक किए जा सकते हैं। उसके अलावा अगर हो सके तो ऐसे इंक्लेमेंट वेदर में या ऐसे खराब वेदर में आप ट्रैवल ही अवॉइड कीजिए। अगर आप ये जानते हैं कि आपके अंदर उतना पेशेंस नहीं है तो आप ऐसे टाइम पर ट्रैवल करना ही अवॉइड कर सकते हैं। एंड अल्टीमेटली जैसा मैंने बताया, थोड़ा सा एक्स्ट्रा नाइस उनसे कभी होके देखिए, कभी उनको thank करिए, कभी उनसे बात करिए, उनसे पूछिए, उनके नाम पूछिए। लोग नाम तक नहीं पूछते हैं उनके, ठीक है। छोटी छोटी चीजें हैं that makes a world of difference. तो हमें समझना यह है कि इस पूरे प्रोसेस में हमारा पैसा तो जा रहा है और फ्लाइट ट्रैवल ऑब्वियसली चीप तो नहीं है, ये सोचने के बजाय कि क्योंकि हमने ये पैसा इतना सारा दिया है, अब हमें यहाँ पर फ्लाई करा दिया जाए, चाहे वेदर कितना भी बुरा है, इससे असली नुकसान किसका है। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों के बारे में सोचिए, थोड़ा संयम रखिए और इस तरह की इंसिडेंट्स अगर आपके साथ हुए हैं तो हमारे साथ शेयर कीजिए। आई होप आज के वीडियो में आपको बहुत सारी लर्निंग मिली होगी जिसको यूज करके you will unlock the 2.0 you. Keep watching the 2.0 podcast and we will see you in the next one.